subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों ranitidine तथा domperidone ये दोनों ही दवाइयां बहुत ही पुरानी तथा विश्वसनीय दवाइयां हैं। यह सिंगल साल्ट टेबलेट में तथा कॉम्बिनेशन दोनों में ही अवेलेबल है और इन दोनों की जो सिंगल साल्ट टेबलेट है, ranitidine टेबलेट तथा domperidone, इन दोनों का मैंने सेपरेटली video बनाया। यदि आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, इस video के अंदर दोनों के बारे में डिटेल जान सकते हैं। यहाँ हम ranitidine तथा domperidone इन दोनों के कॉम्बिनेशन के टेबलेट के बारे में जानेंगे, जिस टेबलेट को आप और हम इसके पॉपुलर brand name से जानते हैं और वह नाम है Rantac D tablet, Zintac D tablet और इसके अलावा अन्य पॉपुलर ब्रांड भी अवेलेबल है जिसमें ranitidine तथा domperidone होता है। इसी की पूरी डिटेल हम इस video में जानेंगे, जैसा कि ये ranitidine domperidone क्या है, किस तरह से कार्य करता है, क्या क्या स्ट्रेंथ में इस टेबलेट में मिलाया गया है, इसके यूजेस क्या है, पूरी विस्तार से जानेंगे, क्या साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को हो सकते हैं, किस तरह से देना चाहिए, कितनी डोज होती है और क्या प्रेग्नेंट वुमन को इसे दिया जा सकता है। ये सभी बातें इस video में जाएंगे। इस video को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको इस टेबलेट के बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार हैं, video पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ video को Like और share करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस टेबलेट में ranitidine 150 मिलीग्राम तथा domperidone 10 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में मिलाई जाती है। चाहे कोई भी ब्रांड हो, ये स्ट्रेंथ ही उसमें रहती है। और अगर यहाँ बात करें इस टेबलेट में ranitidine तथा domperidone ये दोनों दवाइयाँ क्या है, तो इस टेबलेट में ranitidine एक एच टू एंटागोनिस्ट है जो हमारे पेट में बने हुए एक्स्ट्रा एसिड को कंट्रोल करने के लिए तथा ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाती है। साथ ही जो domperidone है प्रोकाइनेटिक ड्रग है जो हमारे मस्तिष्क में वोमिटिंग सेंटर को कंट्रोल करके उल्टी को रोकने का कार्य करती है। साथ ही जो हमारे स्टोमक है इससे जल्दी खाने को आगे पास करने के लिए, इंटेस्टाइन में डालने के लिए प्रयोग ली जाती है। इन दोनों दवाओं का प्रयोग मिक्स रूप से पेट से जुड़ी हुई बीमारियों को ठीक करने के लिए लिया जाता है। जिन बीमारियों को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है उसमें जो प्रमुख बीमारी है वह है G E R D, gastroesophageal reflux disease, जिसे हम एसिड रिफ्लक्स डिजीज के नाम से भी जानते हैं। इस बीमारी में व्यक्ति के स्टोमक में एसिड तथा आहार नाल में इसको समस्या हो जाती है, जिस कारण से व्यक्ति को आहार नाल में जलन होना, खाया हुआ खाना आहार नाल में, गले में या मुंह में वापस आ जाना, पेट दर्द होना, पेट में फुलाव हो जाना, इस तरह की कुछ स्थितियां होती है और इस स्थिति को हम हार्ट बर्न भी कहते हैं। इस स्थिति को ठीक करने के लिए, GERD को ठीक करने के लिए यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को पेट में गैस बन गई हो, गैस बनने के कारण उसका पेट फूल गया हो, पेट में दर्द हो रहा हो, तब भी इसका प्रयोग लिया जाता है। कोई व्यक्ति हो जिसको गैस के साथ में उल्टी की समस्या हो रही हो तो गैस और उल्टी को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लेते हैं। किसी व्यक्ति को सिर्फ उल्टी की समस्या हो रही हो तब भी यह दवा दी जाती है। और अगर कोई पेशेंट है जिसको पेप्टिक अल्सर, पेट में छाले हैं, तो सपोर्टिव medicine रूप में ranitidine तथा domperidone कॉम्बिनेशन की टेबलेट दी जाती है। साथ ही कोई महिला है जो प्रेग्नेंट है, उसको प्रेगनेंसी के दौरान गैस तथा उल्टी जैसी समस्या हो रही हो, खाना उसको नहीं भा रहा हो, तो ऐसी स्थिति में भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। तो यह हम कह सकते हैं यह टेबलेट प्रेगनेंसी में भी दी जा सकती है। और इसके अलावा भी गैस्ट्रिक इरिटेशन, गैस्ट्राइटिस, जो पेट में गैस बनने की समस्या है, इससे रिलेटेड किसी बीमारी में डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर इसका प्रयोग कर सकते हैं। और कई बार इस टेबलेट का प्रयोग उस समय भी लिया जाता है जब पेशेंट को कोई एंटीबायोटिक दवा दी गई है, कोई ऐसी NSAID क्लास की दवा दी गई है जिससे कि पेट में गैस बन सके या उल्टी हो सके, तब भी सपोर्टिव medicine में उनके साइड इफेक्ट को रोकने के लिए दवा दी जाती है। अब अगर इस टेबलेट के साइड इफेक्ट को जाने क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, तो नॉर्मल इसके साइड इफेक्ट नहीं देखे गए, फिर भी यदि किसी व्यक्ति में इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो व्यक्ति को सिर दर्द होना, थकान लगना, दस्त लग सकती है, स्लीपीनेस, नींद आए जैसा लग सकता है, मांसपेशियों में दर्द होना, ये कुछ समस्या हो सकती है। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से मिलकर फ्यूचर में इस टेबलेट का प्रयोग आप नहीं करें। अब video क्लास में जान लेते हैं इस टेबलेट की क्या डोज होती है, कितनी मात्रा में इसे दिया जाता है। हालांकि जो दवा की डोज होती है पेशेंट की एज के अकॉर्डिंग अलग अलग होती है। इस टेबलेट का प्रयोग ज़्यादातर जो 12 वर्ष से ज़्यादा उम्र के पेशेंट है उसमें किया जाता है और उससे छोटे में अगर आवश्यकता होती है तो इसकी हाफ डोज करके दिया जाता है। जनरली जो डोज दी जाती है वो सिंगल टेबलेट दिन में एक बार दी जाती है और ज़्यादा आवश्यकता हो तो दिन में दो बार भी दी जा सकती है। इस टेबलेट को हमेशा खाने के पहले लेने की सलाह दी जाती है और यदि आप इस टेबलेट को खाने के आधे घंटे पहले लेते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। और कई बार व्यक्ति अगर खाने के पहले इसको लेना भूल जाता है तो खाने के बाद में एक घंटे आधे घंटे बाद में भी ले सकता है। और कई बार जो महिलाएं हैं, प्रेग्नेंट वुमन है, उनको रात को सोते समय सलाह दी जाती है इसको लेने की, जिस कारण से जब सवेरे उठे तो उन्हें मॉर्निंग सिकनेस, जो सुबह उल्टी मतली होती है, उसमें काफ़ी सुधार मिल सके। इस टेबलेट की अगर ड्यूरेशन की बात करें तो सामान्यतः तीन दिन से लगाकर पाँच दिन इसको दिया जाता है, अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। कई बार SOS में आवश्यकता हो तभी दी जाती है और कई बार इसको बीस दिन, एक महीना, इससे ज़्यादा भी रेगुलर दिया जाता है, जो कि मरीज के कंडीशन के अकॉर्डिंग होती है। इस टेबलेट को जब भी आप लेते हैं तो आपको एक विशेष बात ध्यान रखनी है, टेबलेट को लेते समय आपको मसालेदार खाना नहीं खाना है, तली हुई चीज़ें नहीं खानी है, साथ ही खटाई जो खट्टी चीज़ें होती है जैसे नींबू, इमली, इनका प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि यदि आप इस टेबलेट के साथ ये लेते रहते हो तो पेट में गैस बनती रहेगी, टेबलेट ज़्यादा अच्छा असर नहीं करेगी, आपको ऐसी ही प्रॉब्लम बनी रहेगी। तो इस टेबलेट को लेने के साथ इन चीज़ों का आप सेवन नहीं करें तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों कंप्लीट डिटेल मैंने ranitidine तथा domperidone कॉम्बिनेशन की जो टेबलेट है जिसे हम रेंटेक डी, जिनटेक डी तथा एसिलोक आर डी नाम से जानते हैं, इसके बारे में बताइए। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप तक पहुंची होगी, video आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि video आपको पसंद आए तो video को जोर से Like करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जोर से subscribe कर दें, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले video के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी video आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त mohit dadhich के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.